Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे top four camera centric smartphone के बारे में, जहां पर आपको तगड़ी कैमरे की क्वालिटी के साथ ही साथ टॉप नॉच लेवल की डिस्प्ले और एकदम फ्लैगशिप डिजाइन के साथ ही साथ अच्छा खासा प्रोसेसर भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में हम जो स्मार्टफोन आपको बताने वाले हैं वो अपने प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग आपको ठीक ठाक फीचर्स प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों अभी के टाइम पर आपका बजट बीस हज़ार के आसपास है और आप सोच रहे हैं ज़बरदस्त कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन बाय करने का, तो ये वीडियो आप ही के लिए रहने वाली है। इस वीडियो में हमने शॉर्ट लिस्ट किए हैं और best camera centric smartphone under twenty thousand. दोस्तों वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाली है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, ये स्मार्टफोन हमने रैंकिंग वाइज नहीं रखे हैं, आप अपनी प्रायोरिटी या फिर नीड के अकॉर्डिंग किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। सो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि वन प्लस नॉर्ड सीरीज का एक लेटेस्ट स्मार्टफोन रहेगा, OnePlus Nord C E three Lite five G. दोस्तों मोबाइल फ़ोन में फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ ही साथ सारे स्पेसिफिकेशन ज़बरदस्त देखने को मिलेंगे। वन बाई वन आपको सारे स्पेसिफिकेशन बता देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आपको six point seven two inch का full H D plus resolution वाला I P S L C D panel देखने को मिलेगा। डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर रन करेगी। छियासी percent screen to body ratio मिलेगा। छह सौ अस्सी पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी। ओवरऑल मोबाइल फ़ोन में आपको ठीक ठाक डिस्प्ले देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर आपको सिक्स नैनोमीटर वाला Qualcomm Snapdragon six ninety five octa core powerful chipset मिल जाएगा। L P D D R four X की रैम मिलेगी। Mobile phone Android V thirteen पर आता है और ऑक्सीजन ओ एस पर रन करेगा। U F S two point two का स्टोरेज मिलेगा। दोस्तों परफॉर्मेंस के मामले में भी स्मार्टफोन अच्छा रहेगा। इसमें आप हैवी गेमिंग मल्टीटास्किंग ईजिली कर पाओगे। बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के कैमरे के बारे में। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें मेन कैमरा एक सौ आठ मेगापिक्सल का, दो मेगापिक्सल का डेप्थ लेंस और दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलेगा। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। मोबाइल फ़ोन के मेन कैमरे से ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। मोबाइल फ़ोन के फ्रंट कैमरे से भी ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी जो सपोर्ट करेगी sixty seven watt fast charger को। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर आपको eight point three M M mobile phone की थिकनेस और एक सौ पचानवे ग्राम मोबाइल फ़ोन का वेट देखने को मिल जाएगा। Three point five M M का ऑडियो जैक मिलेगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा और फेस अनलॉक मिलेगा। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के प्राइस के बारे में। तो मोबाइल फ़ोन का eight G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट अभी के टाइम पर अमेजोन फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees. दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि मोटोरोला की तरफ से आता है, मोटो जी एट्टी टू। दोस्तों मोबाइल फ़ोन में सारे फीचर्स फ्लैगशिप लेवल के देखने को मिलेंगे। वन बाई वन आपको सारे फीचर्स बता देते हैं।
सबसे पहले बात करें मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का full H D plus resolution वाला पी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो आपकी वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर रन करेगी। सत्तासी percent screen to body ratio मिलेगा। ओवरऑल मोबाइल फ़ोन में आपको एकदम फ्लेक्सिबल लेवल की डिस्प्ले मिल जाएगी। बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स नैनोमीटर वाला Qualcomm Snapdragon six ninety five octa core powerful chipset मिलेगा। L P D D R four X की रैम मिलेगी। Mobile phone Android V twelve पर आएगा। U F S two point two का स्टोरेज मिलेगा। बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के कैमरे के बारे में, तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिल जाएगा। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। मोबाइल फ़ोन के मेन कैमरे से ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। मोबाइल फ़ोन के फ्रंट कैमरे से भी ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी, जो सपोर्ट करेगी थर्टी what fast charger को। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के डिजाइन के बारे में, तो यहाँ पर आपको seven point nine M M mobile phone की थिकनेस और one seventy three gram mobile phone का वेट देखने को मिलेगा। डॉल्बी एटमॉस की तरफ से डुअल स्पीकर मिलेंगे। Three point five M M का ऑडियो जैक मिल जाएगा। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा और फेस अनलॉक मिलेगा। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के प्राइस के बारे में, तो ये स्मार्टफोन अभी के टाइम पर अमेजोन फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा twenty one thousand four hundred ninety nine rupees. दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि Realme की तरफ से आता है, Realme Narzo fifty Pro five G। दोस्तों Realme का ये स्मार्टफोन भी ज़बरदस्त स्पेसिफिकेशन के साथ आता है। इस स्मार्टफोन में आपको सारे फीचर्स तगड़े देखने को मिलेंगे। वन बाय वन आपको सारे फीचर्स बता देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फोर इंच का full H D plus resolution वाला सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलेगा। डिस्प्ले नाइन्टी हर्ट्ज पर रन करेगी। वन थाउजेंड पीक ब्राइटनेस मिलेगी। Eighty four percent screen to body ratio मिलेगा। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी मिल जाएगी। ओवरऑल स्मार्टफोन में आपको एकदम फ्लेक्सिबल लेवल की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स नैनोमीटर वाला MediaTek Dimensity nine hundred twenty octa core powerful chipset देखने को मिलेगा। L P D D R four X की रैम मिलेगी। Mobile phone Android V twelve पर आएगा और Realme you आई पर रन करेगा। U F S two point two का स्टोरेज मिलेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के कैमरे के बारे में, तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलेगा। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। मोबाइल फोन के मेन कैमरे से ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। मोबाइल फोन के फ्रंट कैमरे से भी ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी।
जो सपोर्ट करेगी thirty three watt fast charger को। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर आपको seven point nine M M mobile phone की थिकनेस और one eighty one gram mobile phone का वेट देखने को मिलेगा। डॉल्बी एटमॉस की तरफ से डुअल स्पीकर मिल जाएंगे, three point five M M का ऑडियो जैक मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा और फेस अनलॉक मिलेगा। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के प्राइस के बारे में। तो मोबाइल फोन का six G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट अभी के टाइम पर अमेजोन फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा seventeen thousand four hundred ninety nine rupees. दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं लास्ट स्मार्टफोन के बारे में जो कि वन प्लस की तरफ से आता है, OnePlus Nord C E three Lite five G. दोस्तों मोबाइल फोन में अच्छी कैमरे की क्वालिटी के साथ ही साथ सारे स्पेसिफिकेशन टॉप नॉच लेवल के देखने को मिलेंगे। वन बाई वन आपको सारे स्पेसिफिकेशन बता देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मोबाइल फोन की डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आपको six point seven two inch का full H D plus resolution वाला I P S L C D panel देखने को मिलेगा। डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर रन करेगी। छियासी percent screen to body ratio मिलेगा। सिक्स हंड्रेड अस्सी पीक ब्राइटनेस मिलेगी। दोस्तों मोबाइल फोन में डिस्प्ले की क्वालिटी आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर आपको सिक्स नैनोमीटर वाला Qualcomm Snapdragon six ninety five octa core powerful chipset देखने को मिलेगा। L P D D R four X की रैम मिलेगी। Mobile phone Android V thirteen पर आएगा और ऑक्सीजन ओ एस पर रन करेगा। U F S two point two का स्टोरेज मिलेगा। दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको एकदम जबरदस्त परफॉर्मेंस निकाल कर देगा। बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के कैमरे के बारे में। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें मेन कैमरा एक सौ आठ मेगापिक्सल का, दो मेगापिक्सल का डेप्थ लेंस और दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलेगा। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। मोबाइल फोन के मेन कैमरे से ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। मोबाइल फोन के फ्रंट कैमरे से भी ten eighty P by thirty F P S पर मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलेगी जो सपोर्ट करेगी sixty seven watt fast charger को। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फोन के डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर आपको eight point three M M mobile phone की थिकनेस और एक सौ पचानवे ग्राम मोबाइल फोन का वेट देखने को मिलेगा। Three point five M M का ऑडियो जैक मिलेगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा और फेस अनलॉक मिलेगा। दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन के प्राइस के बारे में। तो यहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन का eight G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट अभी के टाइम पर अमेजोन फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees. दोस्तों ये थे हमारी लिस्ट के चार कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन। आपको कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।